Hi Friends, देखिए इसे बनाने के लिए मैंने zero point nine M M का क्रोशिया हुक लिया है और देखिए ये फोर प्लाई का ऊन है और इस तरह की हमें वाइट कलर की मोती लेनी है। देखिए ऐसे हमें ऊन में मोती पिरो लेना है। देखिए ऐसे हम यहाँ पे नॉट लगाएंगे। अब इसमें हमें चैन बनाना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। देखिए इस तरह से हम यहाँ पे बीस चैन बनाएंगे। देखिए बीस चैन हमने इसमें बना लिया है। अब इसमें हम डबल क्रोशिया का फंदा बनाएंगे। देखिए ऐसे यहाँ पे ऐसे हुक करेंगे एक, अब इसके देखिए नेक्स्ट वाली चैन में दो, अब यहाँ पे तीन, चार। देखिए इस तरह से हमें यहाँ पे टोटल बीस फंदा चाहिए। हमने यहाँ पे बीस चैन बनाया है तो यहाँ पे हम इसी तरह से बीस फंदा बना के कंप्लीट करेंगे। देखिए यहाँ से यहाँ तक। देखिए फ्रेंड्स, हमने इसमें बीस फंदा बना लिया है डबल क्रोशिया का। अब यहाँ पे देखिए हम एक चेन बना के इसे पलट लेंगे। अब यहाँ पे हमें चार फंदे के ऊपर चार फंदा बनाना है। देखिए हम यहाँ पे ऐसे हुक करेंगे, ऐसे हम फंदा बनाएंगे एक, अब इसके नेक्स्ट वाले फंदे पे दो, अब यहाँ पे तीन, अब यहाँ पे चार। देखिए यहाँ पे चार फंदा हो गया। अब हमें यहाँ पे तीन चैन बनाना है, एक, दो, तीन। अब यहाँ पे हम मोती लगाएंगे कि हमने ऊन में मोती डाला है, ऐसे हम यहाँ पे लेके आएंगे। देखिए हमें इस साइड से ऐसे हुक करना है। देखिए अगर आपका क्रोशिया मोती में चला जाता है तो आप ऐसे क्रोशिया करके इसे बना लीजिए, अदरवाइज आप यहाँ पे अलग से धागा इसमें कर लीजिएगा, उसके बाद मोती डाल लीजिएगा, या फिर तार से भी आप इसे बना सकती हैं। पतला सा तार होता है उससे भी आप ऐसे बना सकती हैं। अब देखिए इसे हम ऐसे चैन में कर देंगे, ऐसे हो गया यहाँ पे। अब यहाँ पे देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, हम यहाँ पे पांच फंदा छोड़ेंगे और देखिए इस छठे फंदे में हम फंदा बनाएंगे ऐसे।
देखिए एक फंदा बनाने के बाद हमें यहाँ पे एक चैन बनाना है। अब देखिए यहाँ पे इसके नेक्स्ट वाले फंदे में हम इसमें छः फंदा बनाएंगे। हम यहाँ पे ऐसे हुक करेंगे, इसी एक फंदे में हम छः फंदा बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। देखिए यहाँ पे ये छः फंदा हमने बना लिया है। अब यहाँ पे हम दो चैन बनाएंगे, एक, दो। अब यहाँ पे हमें फिर से मोती लगानी है, तो यहाँ पे हम मोती लेके आएंगे, ऐसे हुक करके इस फंदे को हम ऐसे इस साइड में ले आएंगे। यहाँ पे हम देखिए इसे चैन में कर देंगे। अब यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच फंदा छोड़ के देखिए इस छठे फंदे में हमें एक फंदा बनाना है। अब इसके नेक्स्ट वाले फंदे में देखिए हमने यहाँ पे एक फंदा बनाया है, ये दूसरा फंदा हो गया। अब देखिए इसी तरह से हम इसके नेक्स्ट वाले फंदे में तीसरा फंदा बनाएंगे। हमें यहाँ पे टोटल चार फंदा बनाना है। देखिए तीन फंदा हो गया, चार। देखिए इस तरह से ये बन गया है। एक चैन बना के इसे हम पलट लेंगे। अब यहाँ पे देखिए इस चार फंदे के ऊपर हमें चार फंदा बनाना है। देखिए हमने यहाँ पे चार फंदा बना लिया है। अब यहाँ पे हम फिर से तीन चैन बनाएंगे जैसे हमने इस लाइन में बनाया था। एक, दो, तीन, तीन चैन हमने बना लिया है। अब यहाँ पे हम मोती लगाएंगे। एक मोती हम यहाँ पे ऐसे लेके आएंगे। अब यहाँ पे ऐसे हुक करके ऐसे हम यहाँ पे मोती लगाएंगे। यहाँ पे ऐसे हो गया। अब देखिए यहाँ पे हमने जो जाली बनाई है, हमने यहाँ पे एक चैन बनाया है। अब हमें इसी में फंदा बनाना है। ऐसे पहले हम एक फंदा बनाएंगे, फिर एक चैन बना के अब इसी में हम छः फंदा बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। देखिए यहाँ पे ये छः फंदा हमने बना लिया। फ्रेंड्स, ये एक लाइन का डिज़ाइन है, इसी एक लाइन को हमें रिपीट करना है। देखिए यहाँ पे हमने छः फंदा बनाया है। अब यहाँ पे हम दो चैन बनाएंगे, एक दो। अब यहाँ पे हमें फिर से मोती लगाना है। देखिए हमने यहाँ पे मोती लगा लिया है। अब यहाँ पे इस चार फंदे के ऊपर हम चार फंदा बनाएंगे। देखिए हमने यहाँ पे चार फंदा बना लिया। फ्रेंड्स, अब इसी एक लाइन को हम रिपीट करेंगे। एक चैन बना के इसे हम पलट लेंगे। पहले हम यहाँ पे इस चार फंदे के ऊपर चार फंदा बनाएंगे। देखिए हमने यहाँ पे चार फंदा बना लिया है। अब यहाँ पे हमें तीन चैन बनाना है, एक दो तीन। अब यहाँ पे हम मोती लगाएंगे। देखिए हमने यहाँ पे मोती लगा लिया है। अब यहाँ पे इस जाली में हमें पहले एक फंदा बनाना है। एक फंदा हमने बना लिया। अब एक चैन बना के अब इसमें हम छः फंदा बनाएंगे। देखिए यहाँ पे हमने छः फंदा बना लिया है। एक दो चैन बना के यहाँ पे हम फिर से मोती लगाएंगे। अब यहाँ पे इस चार फंदे के ऊपर हमें चार फंदा बनाना है। देखिए ये इस तरह से बन रहा है। फ्रेंड्स, ये एक लाइन का डिज़ाइन है, इसी एक लाइन को हमें रिपीट करना है। देखिए फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को रिपीट करते हुए हमने इसे बना लिया है। देखिए ये इस तरह से दिख रहा है। देखिए ऐसे दोनों तरफ से। देखिए आपको जितनी बड़ी पट्टी बनानी है आप अपने हिसाब से बना लीजिएगा। मैं इसे इतना बड़ा रहने दे रही हूँ क्योंकि मैं इसे छोटा सा सैंपल बना के आपको बता रही हूँ डिज़ाइन का। आप अपने दरवाजे के नाप के हिसाब से इसे बना लीजिएगा, जितना बड़ा आपको बनाना है। अब देखिए जब हम पट्टी की लंबाई कंप्लीट कर लेते हैं तो लास्ट में हमें एक लाइन इसी तरह से बनाना रहता है, जैसे हमने यहाँ पे स्टार्टिंग में बनाया है। तो यहाँ पे मैं आपको फंदों को सेट करके बता देती हूँ।
कि हमें यहाँ पे लास्ट में किस तरह से बनाना है। जब आपकी पट्टी हो जाएगी पूरी कंप्लीट तो आप इसी तरह से बना लीजिएगा। देखिए यहाँ पे हमने चार फंदा बना लिया है। अब देखिए ये लाइन हमें इसी तरह से बनाना है, हमें लेकिन यहाँ पे मोती नहीं लगानी है। जैसे हम यहाँ पे बना रहे हैं उसी तरह से बनाएंगे। चार फंदा बनाने के बाद तीन चैन, एक दो तीन। अब यहाँ पे ऐसे करके हम एक फंदा बनाएंगे, एक चैन। अब यहाँ पे हम छः फंदा बनाएंगे। देखिए हमने यहाँ पे छः फंदा बना लिया है। अब दो चैन, एक दो। अब यहाँ पे चार फंदा बनाएंगे। देखिए इस तरह से ये लाइन कंप्लीट हो गई है। देखिए हमें इसी तरह से बनाना है, सिर्फ यहाँ पे हम मोती नहीं लगाएंगे। जैसे हमने यहाँ पे मोती लगाया है तो यहाँ पे हमें सिर्फ ऐसे चैन बनाना है बगैर मोती लगाए। अब यहाँ पे एक चैन बना के इसे हम पलट लेंगे। अब यहाँ पे देखिए हमें ये वाली लाइन बनानी है। फ्रेंड्स जब आपकी लंबाई हो जाए पट्टी की तो आप एक लाइन इसी तरह से पहले बना लीजिएगा, उसके बाद हमें ये वाली लाइन बनानी है। अब यहाँ पे इस चार फंदे के ऊपर हम चार फंदा बनाएंगे। देखिए हमने यहाँ पे बीस फंदा बनाया था तो यहाँ पे भी हमें बीस फंदा बनाना है। पहले हम इस चार फंदे के ऊपर हम चार फंदा बनाएंगे। देखिए यहाँ पे हमने चार फंदा बना लिया है। अब यहाँ पे देखिए इस चैन में हमें दो फंदा बनाना है। चार हो गया, पाँच, छः। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, छः फंदा यहाँ पे हो गया है। अब यहाँ पे छः फंदा हमने बनाया था तो इस छः फंदे के ऊपर हम छः फंदा बनाएंगे। देखिए यहाँ पे छः हो गया है। सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। देखिए यहाँ पे बारह फंदा हो गया। अब यहाँ पे इस फंदे के ऊपर हम एक फंदा बनाएंगे, तेरह। अब यहाँ पे हम तीन फंदा बनाएंगे, चौदह, पंद्रह, सोलह। अब यहाँ पे इस चार फंदे के ऊपर चार फंदा, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस। देखिए हमने यहाँ पे बीस फंदा बना लिया है, जैसे हमने यहाँ पे बीस फंदा बनाया था। इसी तरह से हमें यहाँ पे लास्ट में फंदों को बंद करना है। देखिए ये पट्टी इस तरह से बन जाएगी। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.